यूट एक्सिडन्ट में चली जाती है ऐसे में खुद की सेटी के लिए हैलमेट पेहना काफी सरूरी है क्योंकि बिना हैलमेट एक्सिडन्ट पुने पर मौत कारिस्क काफी जदा बढ़ जाता है त्रसल्ट टू विलर चलाते समय होने वाले एक्सिडन्ट में जादतर मौते सिर में लगी चोटों की वजा से होती है हेलमेट एक्सिडेंट के समय सिर को चोट से बचाता है साथी स्पाइन इंजरी होने का खत्रा कम हो जाता है आखों को तेज हवा, धूल मिट्टी, की टाणू, इंफेक्शन से बचाता है और कानों में पढ़ने वाला शोर धीमा हो जाता है जिससे कानों को सुकून मिलता है तो वहीं कई बार, जानकारी ना होने के चलते लोग हलका और लोकल क्वालिटी का हेलमेट खरीद लेते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि Ministry of Road and Transport के मताविक हमें हमेशा अच्छी क्वालिटी वाला हलमेट ही लगाना चाहिए हलमेट ISI मार्क वाला होना चाहिए जो 20-25 mm मोटा हो जिसमें अच्छी क्वालिटी का फोम हो साथी ये Bureau of Indian Standard के मानकों के अनुरूप बना हो BIS के नियम के अनुसार हेलमेट का वज़र 1.2 केजी से जादा नहीं होना चाहिए साथी हेलमेट में कोई ऐसा निशान बना होना चाहिए जिसे अंधिरे में भी वो चमके अगर आप अवेद हेलमेट पहनते हुए पकड़े जाते हैं से दुरघटना में ब्रेन हैमरेज होने का खत्रा रहता है मोटो वहीकल एक्ट की धार 129 के अनुसार बिना हेलमेट के गाड़ी चलाना एक डंडिनी अपनाद है बिना हेलमेट के वहाँ चलाने पर 500 से 1000 उपे तक का चाला ट्राइविंग लाइसेंस का सस्पेंशन तीन महीने तक की सजा के साथ वहाँ जब भी हो सकता है साथी ट्राफिक पुलिस ठीक से हेलमेट नहीं पहनने वालों पर भी 1000 उपे तक का जुर्माना लगा रही है इसके अनाबा ठीक से हेलमेट नहीं बंदे हुने और बिना ISI मार्क वाला हेलमेट पहनने पर 194D MB-8 के तहट 1000 उपे का चालन काटा जा सकता है इसके अनाबा एकी तरह का हेलमेट हर तरह के बाइक के लिए सही नहीं होता है आपको आपके बाइक के हिसाब सही है हैलमेट का सेलेक्शन करना चाहिए जिससे तेज रफ़सार वाली बाइक के लिए फूल फेस हैलमेट ओफ रोड बाइकिंग लिए औफ रोड ह exem닉 और शेहरोंने